दोस्तों आप अगर मेरा वीडियो रेगुलर देखते हैं तो दोस्तों आपको पता होगा कि कुछ ही दिन पहले मैंने आपसे एक वादा किया था कि अगर जो होंडा की तरफ से रिसेंटली लॉन्च हुई Shine 100 है वो अगर नज़दीकी शोरूम में आ जाता है तो इसके ऊपर डिटेल में वीडियो आएगा। तो खुशखबरी ये है कि क्लाउड नाइन होंडा जो है मध्यम ग्राम में यहाँ पे ये बाइक आ चुकी है। तो आज जो दोस्तों इसके ऊपर एक डिटेल में वॉक अराउंड होने वाला है, कौन कौन सी चीज़ें जो इसमें हमें देखने को मिल जाती है सब कुछ मैं डिटेल में आपको दिखाऊंगा और साथ ही ऑन रोड कोलकाता की क्या प्राइसिंग आ जाती है वो उसके बारे में भी जानेंगे। So today I am going to talk about the all new Honda Shine 100। I am Pralay, आप देखें Inforwheels और आप सभी का स्वागत है। दोस्तों ये है होंडा की Shine 100, 2023 में लॉन्च हुई। ये होंडा की पहली 100cc की बाइक है और thanks to cloud nine Honda जो कि मध्यम ग्राम में है। अ, अभी दोस्तों ये बाइक जो है हर, हर डीलरशिप में अवेलेबल नहीं हुई है, पर यहाँ पे जो ये बाइक अवेलेबल हो चुकी है। अगर आपको ये बाइक ख़रीदनी है या फिर होंडा की कोई बाइक ख़रीदनी है तो आप जो है उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सारी डिटेल्स वगैरह डिस्क्रिप्शन में पिन किया हुआ है, गो एंड चेकआउट। तो दोस्तों यहाँ पे खड़ी हुई है 2023 की Honda Shine 100। ये होंडा की पहली 100cc की बाइक है और देखने में दोस्तों पूरी तरीके से जो शाइन आती है उसकी एक शिवलिंग वर्जन है आप कह सकते हैं। फ्रंट लुक की अगर बात करूँ तो यहाँ पे दोस्तों सामने की तरफ हमें हैलोजन हेडलैम्प देखने को मिल जाता है और इस हेडलैम्प के ऊपर ठीक यहाँ पे होंडा की ब्रांडिंग आ जाती है। विंडस्क्रीन यहाँ पे इसे मैं नहीं कहूँगा, इससे जो है आपको थोड़ी भी जो है कोई भी जो है यहाँ पे विंड से आपको मदद नहीं मिलने वाली। इसके दोनों ही तरफ जो है दोस्तों हमें बल्ब की जो है इंडिकेटर्स देखने को मिल जाती है। पीछे की अगर टेल लैम्प की बात करूँ तो यहाँ पे दोस्तों हमें हैलोजन टेल लैम्प देखने को मिल जाता है, मतलब कि इसके अंदर भी हमें जो है बल्ब भी देखने को मिलती है और यहाँ पे इंडिकेटर्स में भी हमें बल्ब देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों साइड प्रोफाइल की अगर बात करूँ तो बाइक जो है काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट दिखती है। यहाँ पे दोस्तों इसकी टैंक आ जाती आ जाती है, एक 9 लीटर्स की जो है फ्यूल टैंक आ जाती है और टैंक के ऊपर जो है यहाँ पे हमें होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे इसकी फ्यूल कैप आ जाती है और यहाँ पे आती है दोस्तों मेन जो चीज़ है वो यहाँ पे ई ट्वेंटी का स्टिकर आ जाता है, मतलब कि ये जो बाइक है ये बी एस सिक्स का जो फेज़ टू वाला इंजन है उसके साथ आया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे शाइन की बड़ी सी जो है यहाँ पे ब्रांडिंग आ जाती है और यहाँ पे थोड़ी सी जो है क्रोम का इस्तेमाल किया गया है। बाकी दोस्तों जो सीट हाई, सीट की अगर बात करूँ तो यहाँ पे सीट की कुशनिंग जो है काफ़ी अच्छी है। सीट जो है दोस्तों सीटिंग एरिया भी राइडर के लिए अच्छी है और पिलियन के लिए भी अच्छी है। आ, मतलब कि ये एक डेली कम्यूटर सेगमेंट की बाइक है, इसको आप डेली बहुत ज़्यादा जो चलाने वाले हैं तो उस हिसाब से देखें तो दोस्तों आपको जो है सीट को लेके कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आने वाली। और यहाँ पे आती है इसकी जो है सिंगल पीस ग्रैब रेल। और पीछे से और एक बार देखेंगे तो यहाँ पे कुछ अगर चीज़ छूट गया है तो यहाँ पे दोस्तों जो है आपको एक रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाती है, जो कि अगर इस आप इस बाइक को कभी पार्क करते हैं और वहाँ पे जो है आपकी टेल लैम्प तो नहीं जल रहा होगा, पर इससे जो है आपकी बाइक जो है विजिबल देखने में मिल जाएगी। और यहाँ पे आ जाएगी आपकी जो है नंबर प्लेट्स वगैरह। बाकी दोस्तों मडगार्ड जो है काफ़ी बड़ी जो वाली बड़ी वाली यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे आ जाती है इसकी एग्जॉस्ट पाइप।
इसकी आवाज़ जो है मैं थोड़ी सी बात जो है आपको सुना दूंगा। और यहाँ पे जो है थोड़ी सी जो है सिल्वर टच की जो है यहाँ पे कवर दी गई है। इसके बाद दोस्तों साइड प्रोफाइल में यहाँ पे आ जाती है दोस्तों इसकी जो है किक स्टार्ट की जो है यहाँ पे आपकी लीवर आ जाती है। काफ़ी अच्छी बात है कि इस बाइक में हमें किक स्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे दोस्तों जो है राइडर की जो है यहाँ पे फुटरेस्ट आ जाती है। वैसे ये फोल्डेबल नहीं है। यहाँ पे जो पिलियन का जो फुटरेस्ट है वो दोस्तों यहाँ पे हमें फोल्डेबल देखने को मिल जाती है। इसके बाद दोस्तों अगर सस्पेंशन की बात करूँ तो यहाँ पे फ्रंट में इस बाइक में हमें टेलीस्कोपिक फोक देखने को मिल जाता है और पीछे की तरफ जो है दोस्तों हमें स्प्रिंग टाइप सस्पेंशन दिया गया है जो कि एडजस्टेबल नहीं है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये ये जो है ये एडजस्टेबल नहीं है। इसके बाद दोस्तों व्हील साइज़ की अगर बात करूँ तो यहाँ पे हमें बोथ एंड में जो है सत्रह इंच की व्हील साइज़ देखने को मिल जाती है, सामने और पीछे दोनों ही तरफ। फ्रंट की टायर साइज़ की अगर बात करूँ तो यहाँ पे 2.75 यहाँ पे सेक्शन का जो है टायर दिया गया है। I hope आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। और पीछे की अगर टायर साइज़ की बात करूँ तो यहाँ पे दोस्तों 3.00 सेक्शन की जो है यहाँ पे टायर दी गई है। वैसे इस बाइक में हमें दोनों ही तरफ जो है ट्यूब टायर देखने को मिल जाती है और ये एम आर एफ की टायर यहाँ पे दी गई है। बाकी अगर ब्रेकिंग की बात करूँ तो यहाँ पे फ्रंट में हमें hundred and thirty hundred and thirty M की जो है यहाँ पे हमें ड्रम सेटअप देखने को मिल जाता है और पीछे की तरफ जो है हमें 110 सेक्शन का जो है यहाँ पे ड्रम सेटअप देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों इस बाइक में जो है हमें सी बी एस का इस्तेमाल होते हुए दिख जाती है, यानी कि कॉम्बाइंड ब्रेकिंग सिस्टम, जिससे जो है दोस्तों सेफ्टी और भी ज़्यादा एनहेंस हो जाती है। सेफ्टी से दोस्तों और एक बात याद आया कि यहाँ पे जो है इस बाइक में हमें सेफ्टी फीचर के तौर पे side stand engine cut off भी दिया गया है, जो कि काफ़ी एक अच्छी सेफ्टी फीचर यहाँ पे बन जाती है। और दोस्तों अगर बात करूँ इस बाइक की इंजन की तो यहाँ पे हमें दोस्तों बी एस सिक्स का फेज़ टू वाला इंजन देखने को मिल जाता है, यानी कि ओ बी टू सेंसर के साथ आया हुआ इंजन, यानी कि दोस्तों इसे आप ई ट्वेंटी इंजन भी कह सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमें एक 99.7 सीसी का single cylinder air cool engine देखने को मिल जाता है। मैक्स पावर जो है आपको जनरेट करके देगी वो है 7.6 H P at six seven thousand five hundred R P M और मैक्स टॉर्क जो है आपको जनरेट करके देगी वो है 8.05 न्यूटन मीटर की एट 5000 आर पी एम। साथ ही दोस्तों इस बाइक में जो है हमें दूसरी तरफ अगर हम जाएंगे तो यहाँ पे हमें एक फोर स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाती है। वैसे दोस्तों होंडा की दोस्तों इंजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है अपनी जो है रिलायबिलिटी और दोस्तों स्मूथनेस के लिए, और इसी वजह से दोस्तों जो है होंडा की बाइक को बहुत ज़्यादा लोग जो है प्रेफर करते हैं, पसंद करते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो है हमें एडवांस इंजन जो है कह सकते हैं कि एडवांस इंजन है, क्योंकि ई ट्वेंटी इंजन जो है दोस्तों वो अब जो है हर बाइक में अपडेट होके आ रही है। और ये जो बाइक है दोस्तों ये तो पहले से ही जो है ई ट्वेंटी के साथ ही लॉन्च हुआ है। और एक ख़ास बात दोस्तों यहाँ पे आपको जो मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि इस बाइक में एक ख़ास चीज़ है, अभी बी एस सिक्स का जितना सारी भी बाइक हमें देखने को मिलता है वहाँ पे दोस्तों हमें जो फ्यूल पंप दिया जाता है वो इस बाइक की दोस्तों बाहर की तरफ दिया गया है। उससे जो है दोस्तों हमें ये फ़ायदा मिलता है कि अगर दोस्तों फ्यूल पंप में कोई भी अगर ख़राबी आती है छोटी मोटी तो उसके लिए जो है आपको टैंक जो है दोस्तों यहाँ पे जो टैंक है इसको जो है दोस्तों पूरी तरीके से खोलने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि बी एस सिक्स की जितने सारी भी बाइक्स हमें देखने को मिलती है उसकी दोस्तों अंदर की तरफ जो है, इस टैंक के अंदर की तरफ दोस्तों यहाँ पे दोस्तों जो है इसकी फ्यूल पंप को दोस्तों जो है प्लेस किया जाता है। पर इसकी खास बात यह है कि इसकी फ्यूल पंप को बाहर की तरफ रखा गया है, तो अगर कोई भी छोटी मोटी ख़राबी आती है तो दोस्तों उससे जो है आपकी मेंटेनेंस कॉस्ट वगैरह कम हो जाती है। अब दोस्तों अगर बात करूँ इस बाइक की top speed की, जो कि ये नया वाला दोस्तों ई ट्वेंटी इंजन आया है, इससे आप गेन कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों ये एक हंड्रेड सी सी का बाइक है तो ज़्यादा एक्सपेक्ट तो नहीं करना चाहिए इससे। 85 के एम पी एच के आसपास जो है दोस्तों ये बाइक आपको top speed गेन करके दे दी गई आराम से, और शायद उससे थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है। बाकी दोस्तों अगर माइलेज की बात करूँ तो यहाँ पे ये एक डेली कम्यूटर सेगमेंट में आता है। माइलेज जो दोस्तों काफ़ी तगड़ी इसमें आपको देखने को मिल जाती है। 75 के एम पी एल की दोस्तों यहाँ पे माइलेज आपको जो है ये बाइक आराम से प्रोवाइड कर देगी। बाकी जैसे कि आपको हमेशा मैं बोलता हूँ कि दोस्तों माइलेज जो है दोस्तों वो हमेशा अपनी राइडिंग स्टेंस के ऊपर डिपेंड करती है। तो उस हिसाब से अगर इस बाइक को आप ठीक तरीके से चलाते हैं तो वहाँ पे जो है आपको 75 की दोस्तों जो माइलेज है वो आपको आराम से देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों इसकी अगर इंस्ट्रूमेंट कंसोल पे आए तो यहाँ पे थोड़ा सा ओल्ड स्कूल टाइप डिज़ाइन यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है। कहीं पे भी दोस्तों जो है डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल यहाँ पे नहीं दिया गया है। यहाँ पे हमें ऑल एनालॉग जो है दोस्तों यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है। बीचों बीच यहाँ पे आ जाती है होंडा की ब्रांडिंग। यहाँ पे दोस्तों आपकी जो है स्पीड की दोस्तों जो है जो मीटर है यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे बीचों बीच यहाँ पे आपकी ओडोमीटर आ जाती है। टैकोमीटर यहाँ पे दोस्तों नहीं दिया गया है, जगह भी नहीं है कहाँ पे देंगे। बाकी दोस्तों यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे जो, जो है इसकी फ्यूल गेज आ जाती है। यहाँ पे बेसिक न्यूट्रल की लाइट आ जाती है। रुकिए मैं आपको जला के दिखाता हूँ। यहाँ पे इसकी न्यूट्रल की लाइट आ जाती है। यहाँ पे दोस्तों इसकी जो है इंजन सर्विस रिमाइंडर आ जाता है। यहाँ पे इसकी आ जाती है टर्न राइट इंडिकेटर्स यहाँ पे, और यहाँ पे दोस्तों जो है इसकी हाई बीम की जो लाइट है वो दिया गया है। बेसिक कुछ खास यहाँ पे जो है चीज़ देखने को नहीं मिलती है। ऐसा नहीं है कि इस बाइक में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है, यूएसबी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाती है, ऐसा कुछ है नहीं। बाकी इसके बाद अगर हैंडल बार पे आए तो दोस्तों यहाँ पे हमें एक पाइप हैंडल बार देखने को मिलती है। और रुकिए मैं कीज़ को आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों कुछ इस तरीके जो है यहाँ पे की हमें दिया जाता है। I hope आपको दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे जो है ये कुछ इस तरीके का जो है आपकी रियर व्यू मिरर्स का डिज़ाइन दिया गया है। काफ़ी ब्रॉड है, पीछे सब कुछ दिखने वाला है, कोई भी इससे जो दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी यहाँ पे जो लेफ़्ट हैंड की दोस्तों जो हैंडल आती है यहाँ पे तो आपकी क्लच आ जाती है, और यहाँ पे दोस्तों जो है आपकी अपर बीम लोअर बीम की स्विच आ जाती है। यहाँ पे दोस्तों आपकी टर्न इंडिकेटर की स्विच आ जाती है, और यहाँ पे आपकी हॉर्न की दोस्तों स्विच आ जाती है। मैं आपको हॉर्न एक बार सुना देता हूँ। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों लाउड जो है यहाँ पे हॉर्न आ जाता है। बाकी यहाँ पे जो है आपकी जो राइट साइड है यहाँ पे आपकी जो फ्रंट की ब्रेक की यहाँ पे लीवर आ जाती है, और यहाँ पे जो है आपकी सेल्फ स्टार्ट जो है इसकी बटन आ जाती है। इंजन की आवाज़ मैं आपको सुना देता हूँ, यानी कि एग्जॉस्ट नोट।
तो दोस्तों एग्जॉस्ट नोट जो है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, बहुत बल्कि तो मैं नहीं कहूँगा। और दोस्तों ये होना भी चाहिए क्योंकि होंडा की इंजन है, काफ़ी ज़्यादा स्मूथनेस जो दोस्तों इससे ही जो है हमें पता चल जाता है। बाकी दोस्तों इस बाइक में हमें फाइव कलर ऑप्शन देखने को मिल जाती है। यहाँ पे जो खड़ी हुई है ये है ब्लैक विथ रेड स्ट्राइप। वहाँ पे जो दोस्तों खड़ी हुई है ये ये वाला, यहाँ पे ये है रेड विथ गोल्डन स्ट्राइप। बाकी और तीन कलर ऑप्शन भी आ जाता है। यहाँ पे जैसे कि रेड है वहाँ पे आपको ब्लू देखने को मिल जाएगी, और और एक जो है दोस्तों वहाँ पे ग्रीन देखने को मिल जाएगी, और जो फाइनली आता है वहाँ पे आपको ग्रे देखने को मिल जाएगी। बाकी दोस्तों ग्राफिक्स की अगर डिटेल में बात करूँ तो यहाँ पे जो बाइक खड़ी हुई है ये ब्लैक विथ रेड स्ट्राइप यहाँ पे आई है। टोटल फाइव कलर ऑप्शन इसमें हमें देखने को मिल जाती है। पीछे की तरफ यहाँ पे जो खड़ी हुई है ये दोस्तों ब्लैक विथ गोल्डन स्ट्राइप यहाँ पे दिखाई दे रही है। और जो तीन कलर ऑप्शन आता है यहाँ पे जो रेड वाला दिया गया है यहाँ पे आ जाती है ग्रीन और जो है ब्लू, और दूसरा एकदम फाइनली आ जाती है ग्रे वाला। बाकी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे ग्राफिक्स में काम किया गया है। सामने यहाँ पे हेडलैम्प के साइड भी दोस्तों जो है ग्राफिक्स दिया गया है। बाइक काफ़ी अच्छी दिखती है इससे। और फ्रंट की मडगार्ड की बात करूँ तो यहाँ पे दोस्तों हमें जो है मैट फिनिश के साथ जो है यहाँ पे हमें मडगार्ड दिया गया है। और मडगार्ड के ऊपर दोस्तों यहाँ पे जो है हमें दोनों ही तरफ रिफ्लेक्टर्स देखने को मिल जाती है। और पीछे की दोस्तों अगर बात करूँ यहाँ पे थोड़ा सा, तो यहाँ पे हमें साड़ी गार्ड भी दिया गया है, चेन कवर भी आ जाता है इस बाइक में। और ऑल ओके, सब कुछ मैंने आशा करता हूँ मैं बता दिया हूँ। तो चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं ग्राउंड क्लियरेंस की तरफ और सीट हाइट वगैरह इन सब के बारे में। अब फाइनली अगर इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो यहाँ पे 168 mm की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है। थोड़ी सी और मिलती तो बेहतर होता, इंडियन रोड्स को और भी ज़्यादा सूट करता, पर ठीक है दोस्तों एक डेली कम्यूटर सेगमेंट की बाइक है। सीट हाइट मैं आपको बैठ के दिखाता हूँ। 786 mm की यहाँ पे सीट हाइट दी गई है। मैं तो कहूँगा कि एवरेज से नीचे वाला बंदा भी दोस्तों जो है इस बाइक को आराम से दोस्तों जो है चला पाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा सीट हाइट के मामले में। और बैठने के बाद दोस्तों जो फील आ रहा है वो एक अलग ही लेवल पे है, क्योंकि इस बाइक की दोस्तों कर्व वेट है 99 केजीज़ की, काफ़ी ज़्यादा दोस्तों हल्की है, काफ़ी अच्छी फील आ रही है। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक की प्राइसिंग की फाइनली ऑन रोड कोलकाता की। तो यहाँ पे दोस्तों क्लाउड नाइन होंडा पे इस बाइक की प्राइसिंग है seventy nine thousand five hundred on road Kolkata की प्राइस है। और दोस्तों यहाँ पे मतलब कि क्लाउड नाइन होंडा पे ही इस Shine 100 की बुकिंग लिया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में। तो दोस्तों अगर आपको ख़रीदनी है तो जल्दी से उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बोला है कि सारी डिटेल्स वगैरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब एकदम आखिर में दोस्तों इसकी दोस्तों जो साइड स्टैंड इंजन कट ऑफ है उसको मैं दिखा देता हूँ कैसे काम करता है। यहाँ पर अगर मैं इस बाइक को स्टार्ट करता हूँ और इसको अगर गियर पे देता हूँ और अगर इसकी इंजन को नीचे करता हूँ तो इसकी जो दोस्तों इंजन है वो खुद से ही जो है कट ऑफ हो जाता है। काफ़ी अच्छी है दोस्तों, एक सेफ्टी फीचर बन जाती है। और कोई तो फीचर यहाँ पे नहीं मिलती है, पर ठीक ठाक है, यही काफ़ी है, बहुत बड़ी मतलब कि बढ़िया है इस प्राइस के हिसाब से। सो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर करना मैंडेटरी है। और दोस्तों अगर फेसबुक से देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए। और इस बाइक के ऊपर दोस्तों बहुत जल्द जो है ईएमआई वाला वीडियो, माइलेज रिलेटेड वीडियो आने वाला है, तो अगर वो सारा कंटेंट आपको देखना है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए keep loving, keep supporting, till then signing off.